हेलो गाइस, वेल्कम तो मोटोप्रोक, तो आज हमारा थीस्टा ये सीरीज है, सीरीज का थीस्टा पार्ट है, तो आज हम इसमें बात करेंगे, यामा के नया जो इव्टी 50 डॉच हो है उसके बाड़े में, तो आप लोग जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को मेरे वाइकिन को प आज हम देखेंगे कि क्या के हमें मिल रहा है, क्या के पीचर्स मिलेगा, इसका प्राइस क्या है, तो इसमें हमें 155.1CZ का इंजिन मिलता है, जो हमें 19.3BHP पावार और 15Nm का टॉक मिलता है, तो यही है, इसका तैंक कैपासिटी थोड़ा सा कम है, ये 10L का तैंक का तैंक मिल जाएगा, तो इसमें हमें करीब 40-45 का कोईल एकोनोमी मिल जाएगा, तो इसमें हमें सीचाइप मिलेगा, जैसा कि आरवान 5 वर्शल 3 में मिलता है, जो अच्छा नाइप विजिबिटरी देगा, इसका इंस्टुमेंट कर चाचा होगा, फुली डिजिजल होगा, जैसा कि हमें 18 वर्शल 3 में मिलता है, तो इसमें एक्सपेक्टेद दैट के हमें ये 12 चैनल ABA सिस्टेम में मिलेगा, तो इसका जो फ्रंट डिस्क है, वो 2-80 mm का डिस्क डामेटर का डिस्क है, और इसमें टायर के अगर बात करें, तो सामने मिलता है 180-17 निच का त्यूबलेस टा तो अब बात करते हैं इसकी प्राइस, और क्या-क्या बहार से चेंज है, तो इसमें एक्सपेक्टेट किया जा रहा है, अभी ऑफिशेली नहीं बोला गया, लेकिन ये एक्सपेक्टेट है कि इसमें हमें USD फोक्स नहीं मिलेंगे, तो क्योंकि cost reduction purpose है इंडिया के लिए, तो हमें वह नॉर्मल जो conventional फोक्स है, वह हमको मिलेगा, ठीक है, इसका top speed जो जाएगा, प्राइस होगा, अभी नहीं बोल सकते, एक शोरूम प्राइस होगा, करीब 1 लाख 20,000 के करीब एक शोरूम प्राइस होगा, बाकी तो जो शोरूम प्राइस होगा, यही था आज क्या launch event क जो आप लोगों को जानना चाहिए, तो मैंने उस सब को आपको बता दिया है, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, नेक्स वीडियो का वेट कीजिए, नेक्स वीडियो में हम जो यामा का FZ version 3 निकलेगा, उसके बारे में बात करेंगे, तो stay connected मेरे चैनल में, वीडियो को लाइक कीजिए, शियर कीजिए, सबस्क्राइब कीजिए, थैंक्यू